हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टेक पन अगेंग दोस्तो फिर साथ के लिए में बहुत ही यूसफुल टेकनिकल अपडेट इस वीडियो में लेकर रहा हूं दोस्तो इस कंप्रेट वीडियो में कोई भी टेकनिकल अपडेट आपको अच्छा लगता है तो इस वीडियो का प्लाइक जोर्व करें दोस्तो लाइक करने में हमारा कोई भी नुखसान नहीं होता दोस्तो और टेकनलोजी से रिलेटेट यूसफुल इंफरमेशन कंटिवरसली पाने के लिए इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें साथी बेल आइकन को भी प्रेस करें दोस्तो सबसे पहला जो अपडेट आया है वो हुआवे की तरफ से हुआवे ने एक अपना नया पैटर्ण स्मार्ट वॉच लांच किया है और ये टस सेंसेट्व है लेकिन इसकी स्पैशलेटी ये है कि इसे आप एक्शन दे सकते हो हवा में ही दोस्तो अगर आपने इसे पहन रखा है तो एक लिमिरेट एरिया में इसके चारों तरफ एक कुछ सेंसर्स के जरीए आप डारेक्ली हवा में ही इसे एक्शन दे सकते हो कुछ इंफ्रारेट और अल्टरसोनिक रेज इसमें से निकलती है जो डिटेक करती है आपके फिंगर की एक्शन को और भेशती है डिवाइस को अधने बहुत सारे इसमार्ट वोचीं देखे होगे लेकिन यह सкими इक्शन को टचरने की काम और गांट यहां पर जो भी आक्शन पर्फ抓ांब करोगे वह अधनार्म जो बेचा जाेगा दिवाइस को और ये device में जो भी action आपने दिया है वो अगले जो अपडेट आया है वो Jio की तरफ से Jio ने यहाँ पर एक नया smartphone launch किया है Infocus A2 दोस्तों कुछ मैंने पहले company ने launch किया था Infocus Vision 3 और यहाँ पर अभी जो company ने यहाँ पर लाया है Infocus A2 फिदाल company इसके अंदर हमें दे रही है 30 GB का Jio 4G data दोस्तों यहाँ पर phone जो है यह budget category का है इससे आप offline भी खरीच सकते हो और जो है यहाँ पर इसके specifications के अगर बात की जाए तो company ने इसके अंदर दिया है 5 इंचेस का 2.3D curved display HD display है और साथिया पर 2 GB के RAM scanner company ने दिया है 16 GB का internal storage scanner company ने दिया है और साथिया पर 1.3 GHz का processor है 2400 mAh का battery scanner दिया है अगर camera की बात की जाए तो यहाँ पर दो camera's यहाँ पर company ने लगाया है इसमें front camera 5 MP का है और साथिया पर rear camera भी 5 MP का दिया है दोस्तों company ने इसकी price रखी है 5,199 यानी करीब 500 रुपे दोस्तों यहाँ पर इसे अगर आप Mobi Quick के wallet से अगर आप purchase करोगे तो इसमें आपको यहाँ पर 300 रुबेस का cashback भी मिल सकता है अगले जो अपडेट आए है वो Microsoft के तरफ से Microsoft company के जरिये बने हुए operating systems जिने हम Windows के नाम से जानते हैं हमने बहुत सारे operating system को इस्तेमाल किया है जो है Microsoft के लिए यह बहुत ही एक अच्छा breakthrough हो सकता है दोस्तों इंडिया के अगर बात की जाए तो इंडिया में अभी भी ज्यादतर लोग प्री है जो है वो Windows 7 ही है अगले जो अपडेट आया है वो Flipkart के एक fraud को लेकर नॉर्मली यहाँ पर हम आए दिन जो है बहुत सारे जितने भी e-commerce की website से चाहे Amazon हो चाहे Flipkart हो eBay हो तो ऐसे में हम बहुत सारे प्रोड़क्ट जो हो order करते रहते हैं और यहाँ पर हमें properly वो delivered भी हो जाता है लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो है बहुत सारे fraud भी इसके अंदर होते हैं तो नॉर्मली ऐसे एक fraud जो है मुंबई के एक इंजिनियर के साथ हुआ है जिन्होंने order किया था iPhone 8 को और इसके लिए उन्होंने पेट किया था 25,000 उपे दोस्तों यहाँ पर उन्होंने ऑनलेन ट्रांसफर किया था और जब उन्हें उस प्रोड़क्ट को यानि iPhone 8 को डिलिवर्ट किया गया तो यहाँ पर उन्होंने जब box को open कर के देखा तो यहाँ पर उन्होंने जो है यहाँ पर एक fraud उनके साथ में किया गया और box मे यहां पर बेजा गया एक डिटरजन केक को, तो नॉर्मली यहां पर दोस्तों हमने बहुत सारे वीडियोस हमारे सोशल मीडिया नेटाथ की उपर देखे होगे, और बहुत सारे वीडियोस जो है वाइरल हो जाते हैं, कि देखिए हमने ओडर किया था इस चीज को, लेकिन हमने कम जाए, लेकिन दोस्तों हर बार इसे हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए, अगर नॉर्मली अगर ऐसे रियल में किसी के साथ में होता है, तो यह वाके में हमारे लिए बहुत हामफुल है, दोस्तों आप जो है इस तरीकी के वीडियो अगर आपको लगता है, कही से अगर आ अगर नहीं है, तो ऐसे में मार्केट में जाकर उस प्रोड़क्ट को खरिदना होगा, वहीं पर सारी चीज़े देखकर हम उसे खरे देंगे, लेकिन अगर जो हैं दोस्तों, ऑल्ले अगर हो जाता है, ऑल्ले सारी चीज़े हो जाती ही, तो हमारे लिए काफी टाइप सेवि के रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो आपको देज रहा है अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो मैं आपसे request करूँगा कि आप वीडियो भी देखें उस वीडियो का लिंक मैंने आपको description में दिया है जहाँ पर मैंने बताया है कि आपको जो है किन चीज़ों का ध्यान जो ग्लोबल इंटरनेट के speed को टेस्ट करने का काम करती है दोस्तों फिलाल ओकला ने यहां पर एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें आपर बताया है कि इंडिया ने rank कर ली है number 2 पर दोसे यहां पर इंडिया ने 42.4% का growth किया है 2017 में दोसे यहां पर जियो की वज़े से जो है काफी सारा बहुत दी rapidly grow यहां पर हमें देखने मिला है और हो सकता है कि हम धिरे धिरे जो है number 1 की rank पर आज है अगले जो अपड़ेट आया है वो Google की तरफ से Google ने अपना Google Assistant Go Play Store पर अवेलेबल करा है जितने भी Android Oreo Go Edition के devices हैं उनके लिए नॉर्मल यहां पर यह बहुत सारी international language को support करता है जैसे इसके अंदर English है, French है, German है, Portuguese है, Italian है और भी कुछ अधर language जो है अब Play Store पर चेक कर सकते हैं तो इन सारे language को यह support करेगा और जितने भी Go Edition के devices हैं वो इसको इसको इसे इसमाल कर पाएंगे बहुत ही आसानी से दोसरे इससे पहले भी company ने Google ने यहां पर जो है तो दोस्तों यह थे अब तक के technical updates, उमीद है वीडियो आपको पसन आया होगा, अगर यह वीडियो आपको वाकिम अच्छा लगा है तो इस वीडियो का प्लाइक ज़रो करें, इस वीडियो का अपने दोस्तों से ज्यादर ज्यादर शेयर करें और जल्द ही मिलेंगे एक न